जितने भी छात्र छात्राओं का सिलेक्शन Bihar board के OFSS के inter admission के फर्स्ट लिस्ट में हो चुका है, तो आप जानते हैं आपके एडमिशन की प्रक्रिया जारी है। ऐसे में काफ़ी छात्र छात्राओं की तरफ से प्रश्न प्राप्त हो रहा है कि कैसे हम पता करेंगे कि हमारा एडमिशन, अगर हम मान लीजिए जाकर कॉलेज में नामांकन करा लिए तो नामांकन अपडेट हुआ है कि नहीं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसी प्रश्न के हम लोग जवाब जानने का प्रयास करेंगे कि अगर आप नामांकन करा चुके हैं मान लीजिए अपने कॉलेज में जाके, तो आपको कैसे पता चलेगा, आपके पास कौन कौन प्रूफ रहना चाहिए जिससे आपको पता चले कि हाँ आपका नामांकन एक्चुअल में हो चुका है और OFSS के पोर्टल पर आपका नाम अपडेट हो चुका है। या अगर आप अभी तक नामांकन नहीं कराए हैं, अगर आप अब जाने वाले हैं नामांकन कराने, तो आपको समझ के जाना है कि कौन कौन सा प्रूफ आपको प्राप्त कर लेना है नामांकन के बाद, ताकि आपको समझना है कि आपका नामांकन अपडेट हो चुका है। क्योंकि सभी प्रक्रिया इस साल ऑनलाइन हो रहा है। अगर आपका नामांकन अपडेट नहीं होगा तो उस सीट पे Bihar board सेकंड लिस्ट में दूसरे छात्र का नाम जारी कर देगा। तो देखिए, अगर आपका लिस्ट में नाम आया होगा तो आप अपना इंटीमेशन लेटर डाउनलोड किए होंगे या आपके मोबाइल नंबर पर एक ऐसे मैसेज आया होगा। तीन प्रूफ की हम लोग चर्चा करेंगे। तीनों में से अगर कोई भी प्रूफ आपके पास होगा तो समझिए आपका नामांकन हो चुका है। तो हर जगह तो ऑनलाइन रूप से एडमिशन हो रहा है, जैसे आप कॉलेज में रहे हैं तो बाहर से आपको फीस सबमिट करके ऐसे एक फॉर्म जमा करना पड़ रहा है और जो जो डॉक्यूमेंट्स बताया जा रहा है वो डॉक्यूमेंट्स जमा कर रहे हैं। तो अगर मान लीजिए आप में हर जगह लगभग ऑनलाइन ही चल रहा है, लेकिन अगर आप मान लीजिए ऑफलाइन प्रक्रिया आपके कॉलेज में चल रहा है, तब तो लोग आपको हाथ से काट के एक हैंड रिटर्न रसीद देंगे, तो उस पर लिखा रहेगा कि आपका नामांकन हो चुका है। अगर आपके कॉलेज मान लीजिए ऑनलाइन हो रहा है, ऐसे आप ऑनलाइन आवेदन करके अपने कॉलेज में जमा कर रहे हैं, तो इसका दो कॉपी आपके कॉलेज में जनरली मांगा जा रहा है, एक वो लोग रख ले रहे हैं और एक पर आपको ऐसे लिख कर कुछ कुछ दे दे रहे हैं। तो अगर आपके में ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है, आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, तो ऐसे आप ऑनलाइन करा के जो इंटीमेशन लेटर और जो जो डॉक्यूमेंट्स बोला गया था उसके साथ में इस तरह आप जमा किए होंगे, तो वहाँ पे वो लोग आपको एक ऐसे मोहर मार के और यहाँ पे आपका I S C अर्थात साइंस एडमिशन कराएं कि कॉमर्स आर्ट्स से, ऐसे लिख कर डेट के साथ आपको दिए होंगे, तो आपको समझना है कि आपका एडमिशन अपडेट हो चुका है। तो अगर आप में ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है तो पहला प्रूफ यही है कि इस तरह मोहर के साथ आपको प्राप्त हुआ होगा, तो आपको समझना है कि आपका नामांकन अपडेट कर दिया गया है OFSS के पोर्टल पर। अगर मान लीजिए आपको नहीं मिला है आपके स्कूल से, तभी आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आप जो भी मोबाइल नंबर OFSS में दिए होंगे, मैंने दिखा रहा था ऊपर कि प्रथम मेरिट लिस्ट का अगर मैसेज आया होगा, तो अगर आप एडमिशन करा लिए होंगे, जैसे देखिए एक छात्र का यहाँ पे चौदह के दिन ही वो एडमिशन करा लिया, तो उसके पास इस तरह मैसेज आया है, उसने यहाँ पे स्क्रीनशॉट मेरे पास सेंड किया, उसके पास भी इसी रूप में मैसेज आया होगा। यहाँ पे लिखा गया है कि देखिए रेफरेंस आईडी इतना, आपका कोड नंबर रेफरेंस आईडी है, उसका यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है। Your admission is updated into TP Verma college Narkatiaganj college science on इतना Bseb. अर्थात कि यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि आपका एडमिशन इस छात्र का टीपी वर्मा कॉलेज में हो चुका है चौदह आठ को साइंस स्ट्रीम से, और उस पर अपडेट कर दिया गया है। आपके पास दूसरे प्रूफ के तौर पे इस तरह मैसेज देखिए चौदह का था, तो इसके पास आज, इसके पास कल शाम तक मैसेज आया, तो इसको आने में एक दो दिन का समय लग सकता है, एक दो दिन का समय लग सकता है, आपको चिंता लेने की कोई आवश्यकता नहीं। तो दूसरा आपके पास ये प्रूफ हो सकता है, इस रूप में आपके पास Bseb के द्वारा मैसेज आएगा। अगर मान लीजिए दोनों प्रूफ आपके पास अवेलेबल नहीं है, मान लीजिए आपका नंबर बंद है या आपको आपके पास मैसेज किसी कारणवश नेटवर्क इश्यू से नहीं आ पाया या आपको ऊपर जो मैसेज रसीद दिखा रहा था वैसे आपको रिसीविंग भी नहीं मिला है, तो तीसरा बड़ा ही जेन्युइन तरीका है स्टूडेंट लॉगिन करके आप पता कर सकते हैं। चलिए वो भी मैं सिखा दे रहा हूँ। तीसरा बहुत ही जेन्युइन तरीका है, यहाँ से भी आप पता कर सकते हैं कि आपका एडमिशन अपडेट हुआ है कि नहीं, आप कॉलेज में फीस जमा कर दिया, आपका नामांकन हो पाया है कि नहीं। तो इसके लिए अपने मोबाइल फोन का आपको कोई भी ब्राउजर ओपन करना होगा, गूगल सर्च बॉक्स मिलेगा, यहाँ पे आइएगा, इस चैनल का नाम है A r Carrier Point, सही सही टाइप करके आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। आप में दो दो वेबसाइट ओपन होगा, जिस भी वेबसाइट में आपका सबसे ऊपर आए, जैसे मुझे डॉट कॉम शो किया है, किसी भी वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो देखिए मैंने आपके सामने A r carrier point dot com website पर क्लिक किया। तो आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह आपके सामने A r carrier point dot com website open हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और एडमिशन वाले सेक्शन पे यहाँ पे आइए, Bihar board O F S S inter admission merit list 2022, simple सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। सही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इंटर एडमिशन की एक एक जानकारी ओपन हो जाएगा। अपने सुविधा के अनुसार यहाँ पे आप एक एक जानकारी रोक रोक कर पढ़ सकते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, अगर अभी तक आप नामांकन नहीं कराए तो सभी डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना होगा। फिर यहाँ पे नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल डाउन करना है, जो हम लोग चेक करना है कि आपका नामांकन हुआ कि नहीं। तो इसके लिए यहाँ पे आइएगा, स्टूडेंट लॉगिन जो बना है यहाँ पे क्लिक here देख लीजिए, स्टूडेंट लॉगिन के सामने सिंपल सा आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप जानते हैं स्टूडेंट लॉगिन का पेज ओपन होगा। और स्टूडेंट लॉगिन करने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर जिससे आप फॉर्म भरे थे, यहाँ पे पासवर्ड जो आप पासवर्ड क्रिएट किए थे और यहाँ पे एक कैप्चा जो दिखाया जा रहा है इसको फिल करके आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। सही सही आप इसको टाइप करके जैसे ही फिल करके लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपके सामने आपका डैशबोर्ड यहाँ पे देखिए ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो थ्री डॉट बना है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके पास एक सेक्शन आएगा स्लाइड अप सिलेक्शन। यहाँ पे देख लीजिए स्लाइड अप जो लिखा है, सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपका एडमिशन आपका स्कूल कॉलेज अपडेट कर दिया होगा तो देखिए यहाँ पे लिखेगा कि आपका जो है यहाँ पे स्लाइड अप वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप स्लाइड अप कर पाएंगे, सभी कॉलेज के विकल्प में बदलाव कर पाएंगे। अब देखिए इस छात्र छात्रा का भी एडमिशन अपडेट नहीं हुआ है तो यहाँ पे लिख रहा है कि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, अर्थात कि पहले आपको जाकर नामांकन कराना होगा। तो ये भी एक तरीका जिससे आप पता कर सकते हैं कि अगर आपका एडमिशन अपडेट हो जाएगा तभी आपको स्लाइड अप का मौका देगा Bihar board. तो यहाँ पे भी आके चेक करेंगे, अगर स्लाइड अप वाला ऑप्शन खुला इस तरह लिखा हुआ नहीं आ रहा है तो आपको समझना है कि आपका नामांकन हो चुका है। कुल मिलाकर टू द पॉइंट अभी के इस वीडियो की सारांश हम लोग समझ ले तो काफी विद्यार्थियों में कंफ्यूजन था कि सर हमारा नामांकन हो चुका है लेकिन नामांकन के तौर पर क्या रसीद हमें मिलेगा। तो मैं बोला तीन प्रूफ में से कोई भी एक प्रूफ आपके पास है तो समझिए आपका नामांकन आपका कॉलेज या जहां पर भी आप फीस जमा किए नामांकन कराएं वो लोग अपडेट कर दिए हैं OFSS के पोर्टल पे। क्योंकि OFSS के पोर्टल पे अगर आपका नामांकन अपडेट नहीं होता है तो उस सीट को रिक्त मानते हुए Bihar board बार बार बता रहा है कि उस पर लिस्ट में दूसरे छात्र का नाम जारी कर देगा। तो तीन तरीका से आप पता कर सकते हैं। सबसे पहले तरीका था कि आपको कुछ इस तरह रिसीविंग या कोई भी रसीद आपके कॉलेज से मिला है तो समझिए आपका नामांकन अपडेट हो चुका है।
दूसरा तरीका क्या था कि आपके मोबाइल नंबर जो भी आप OFSS में जुड़े होंगे उस पर इस तरह के सामने मैसेज आया होगा, तभी आपको समझना है कि आपका नामांकन अपडेट हो चुका है। और तीसरा महत्वपूर्ण तरीका आप जानते हैं कि स्लाइड अप का मौका तभी मिलेगा कि जिस लिस्ट में मान लीजिए प्रथम लिस्ट में आपका नाम आया है तो उसमें जाकर आप नामांकन करा लेंगे, वो कॉलेज आपका नामांकन अपडेट कर देगा, तभी आप स्लाइड अप कर सकते हैं। तो तीसरा जेन्युइन तरीका है कि आपको A r carrier point dot com website पर आइए और एडमिशन वाले सेक्शन में आके स्टूडेंट लॉगिन करके यहाँ पे जैसे मैंने बताया वैसे स्लाइड अप पे क्लिक कीजिएगा। अगर आपके पास स्लाइड अप का विकल्प मौजूद हो चुका है तो आपको समझना है कि आपका के पोर्टल पर आपका नामांकन अपडेट हो चुका है। अगर नहीं खुलता है तो समझिए अभी आपका नामांकन अपडेट नहीं हुआ है। तो ये मैंने तीन चार तरीका आपको बता दिया, इससे आप पता कर सकते हैं इजीली। सबसे आसान है स्टूडेंट लॉगिन करके आप वैसे चेक कर सकते हैं कि आपका नामांकन आप जो जहां पे भी नामांकन कराए हैं वो कॉलेज OFSS के पोर्टल पे अपडेट किया है कि नहीं। इस जानकारी के लिए A r carrier point dot com website पर आइए और यहाँ से भी आकर आप चेक कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।